विपक्ष की एकता होगी, उसमें हम नेता बनेंगे। अब ऐसा कहीं होता हुआ दिख नहीं रहा है। विपक्ष की एकता की जो कोशिश है वो कहीं से रंग नहीं लाने वाली। देखिए, राजगीर जाना था इसलिए पहले आ गए, बाहर के लोग समझ सकते हैं। पटना से राजगीर जाने में कितना समय लगता है, उसके चलते वो इतनी हड़बड़ी में हो गए कि एक दिन पहले आना था तो जल्दी में आना पड़ा। देखिए, उनके मन में जो घबराहट है, अब जिस तरह से उनके मन में आकांक्षा रही होगी, जो आकांक्षा दिख भी रही थी कि विपक्ष की एकता होगी, उसमें हम नेता बनेंगे, अब ऐसा कहीं होता हुआ दिख नहीं रहा है, इसलिए अनर्गल बात बोलते हैं और कुछ बोलना है अंत में आकर के। अब कल की घटना है और आज जाकर के अभी कुछ देर पहले उन्होंने रिएक्शन दिया। राष्ट्रीय अध्यक्ष भी उनकी पार्टी के, उनको भी रोका गया था बाद में चल करके। अब जो कुछ भी स्टेटमेंट है सोच समझ करके स्टेटमेंट दे रहे हैं, बाकी जो नेचुरल जो उनके मन में फील हुआ है उसको उन्होंने दबा कर रखा है।
तो आप लोगों के ऊपर एक तरह से निशाना कर साध रहे हैं, कह रहे हैं कि जो एन डी ए के लोग हैं उनमें दम नहीं है, और दूसरा ये कह रहे हैं कि जिनको हमने निकाला है, इधर से हटाया, वही लोग उधर जा रहे हैं।
अब इस तरह का स्टेटमेंट दे रहे हैं। देखिए, कुल मिला जुला कर अब समय बताएगा कि क्या किसमें कितना दम है। विपक्ष की एकता की जो कोशिश है वो कहीं से रंग नहीं लाने वाली है, इसलिए इस तरह की बात बोल रहे हैं। और प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में जिस तरह से एन डी ए अभी आगे चलने का डिसीजन हम लोगों ने लिया है, तो इसका कोई मुकाबला कहीं है क्या? कहीं से कोई टिक सकता है क्या? कोई नहीं टिक सकता।
एक आखिर सवाल, जे पी नड्डा जी से आपने मिला, राष्ट्रीय अध्यक्ष से, फिर संजय जायसवाल जी से मिले, क्या चर्चा हुई BJP नेताओं, क्या किस तरह की स्टडी पर आप लोग काम कर रहे हैं?
नहीं नहीं, देखिए, अभी मुलाकात का मतलब कल ही तो बैठक हुई है, बस कटसी मीट, उसमें कहीं से मुलाकात में कोई विषय नहीं था। जस्ट हम भी दिल्ली में आए हैं, कल सामूहिक रूप से मुलाकात हुई, तो इच्छा हुई कि अलग से मिलकर बैठें, तो इसी संदर्भ में मुलाकात हुई है, उसमें और कोई चर्चा विशेष रूप से हुई हो ऐसा नहीं है।